इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। तो खबर क्या है कि इस नए वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं पड़ोसी देश Pakistan की खबर, जहां के दो रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर्स को देशद्रोह और सेना में बगावत भड़काने के आरोप पर कोर्ट मार्शल का ऑर्डर दे दिया गया है। बड़ा सवाल यह है कि Pakistan के इन दोनों रिटायर्ड फौजियों पर लगे इन आरोपों की असलियत क्या है? क्या वाकई इनका दोष है या फिर पाकिस्तानी सेना अपने सीक्रेट्स लीक होने की वजह से बौखला गई है और ये जो कार्रवाई होने वाली है ये उसी बौखलाहट का नतीजा है। पाकिस्तानी आर्मी के जिन दोनों रिटायर्ड ऑफिसर्स का कोर्ट मार्शल किया गया है उनका नाम है आदिल फारूक रजा और हैदर रजा मेहदी। इन दोनों ऑफिसर्स का थोड़ा बैकग्राउंड बता देता हूं। आदिल फारूक रजा पाकिस्तानी आर्मी में मेजर थे। 1999 में उन्होंने आर्मी ज्वाइन की और वो अफगानिस्तान बॉर्डर पर कई सारे ऑपरेशंस हुए थे, वो उनमें शामिल थे। तो सेना ने उन्हें कई बार सम्मानित भी किया। साल 2017 में उन्होंने वॉलंटरी रिटायरमेंट ले लिया। इसके बाद उन्होंने रियल एस्टेट का बिजनेस शुरू किया। इसके साथ ही वो डिफेंस और जियोपॉलिटिक्स से जुड़े टॉपिक्स पर न्यूज़पेपर्स के लिए आर्टिकल भी लिखने लगे। और जो दूसरा नाम है हैदर रजा मेहदी का, मेहदी भी पाकिस्तानी आर्मी में थे और कैप्टन के पोस्ट से रिटायर हुए थे। मेहदी भी रिटायरमेंट के बाद जर्नलिज्म से जुड़ गए थे। तो भाई ऐसा क्या हुआ कि जिस मुल्क में सबसे ज्यादा समय तक आर्मी रूल रहा, जिस मुल्क में प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर आर्मी के प्यादे हुआ करते हैं, जिस मुल्क पर आ, मतलब जिस मुल्क का हर बड़ा डिसीजन जो है वो आर्मी चीफ की मंजूरी पर ही होता है, वहां आर्मी के दो रिटायर्ड ऑफिसर्स का कोर्ट मार्शल करने का आदेश क्यों जारी हुआ? पाकिस्तानी आर्मी के जनरल फील्ड कोर्ट मार्शल ने आदिल और मेहदी को Pakistan आर्मी एक्ट 1952 के तहत सजा सुनाई है। आदिल 14 साल बामशक्कत और मेहदी को 12 साल सश्रम कारावास की सजा दी गई है। इसके साथ ही दोनों के रैंक भी छीन लिए गए हैं, चूंकि कोर्ट मार्शल होगा। तो ये थी पनिशमेंट की डिटेल जो दोनों को दी गई है। अब इन पर लगे आरोपों को भी जान लीजिए भाई। Pakistan आर्मी ने अपने ही दो रिटायर्ड ऑफिसर्स पर बगावत करने की कोशिश करने, देश के खिलाफ जासूसी करने, देश के सुरक्षा और हितों के खिलाफ काम करने का आरोप लगाया है। दोनों पर आम लोगों को भी सेना और सरकार के खिलाफ भड़काने का केस रजिस्टर किया गया है।
यानी आम लोगों को भी सेना के खिलाफ किया इन्होंने, ऐसा सेना कह रही है। इन दोनों के खिलाफ नवंबर के पहले हफ्ते से ही सुनवाई चल रही थी और अब जाकर यह फैसला सुनाया गया है। चलिए, कोर्ट मार्शल तो करा दिया जाएगा, दोनों अभी पाकिस्तान में रहते भी नहीं हैं, पर सवाल वहीं का वहीं है कि कोर्ट मार्शल हुआ क्यों? तो जनाब जो आरोप लगाए गए हैं वो तो सिर्फ पाकिस्तानी आवाम को चूरन देने के लिए है। पाकिस्तानी आर्मी अपने दो रिटायर्ड ऑफिसर्स के पीछे इसलिए पड़ी क्योंकि इन दोनों ने सच बोलना शुरू कर दिया, पाकिस्तानी आर्मी का सच दिखाना शुरू कर दिया। आदिल राजा और हैदर रजा दोनों सोशल मीडिया पर बहुत एक्टिव रहते हैं। दोनों के यूट्यूब चैनल हैं जिस पर वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को लेकर डिस्कशन करते हैं। दोनों को इमरान खान का सपोर्टर माना जाता है और दोनों पर मई में इमरान की गिरफ्तारी के बाद जो हिंसा हुई थी उसको भड़काने का भी आरोप है। यानी कि देख लीजिए क्या मामला है। हालांकि दोनों पाकिस्तान में नहीं है, राजा तो लंदन में है और मेहदी कनाडा में है, लेकिन वहां से भी दोनों पाकिस्तान में डेमोक्रेसी पर डिक्टेटरशिप के हावी होने को लेकर आर्मी लीडरशिप के जो इन्वॉल्वमेंट है उसकी, उस पर अक्सर सवाल उठाते रहते हैं।
कि जी पाक फौज हमारा फखर, क्या फखर रह, रह गया भाई, क्या बात कर रहे हैं, क्या आपकी अपनी फौज आपके खिलाफ है शदीद तरीन। वो कहते हैं ना, वो जनरल कहता है, कहता है why should we respect a person who is not even a pile of shirt. कहता है टट्टी भी नहीं है बंदा, इसकी हम इज्जत कैसे करें, अगर ये जनरल ना होता तो इसकी टट्टी जितनी भी औकात नहीं है। ये अपने हाजिर सर्विस जनरल ये बात कर रहे हैं। जा रहा है साइकोपैथ के, साइकोपैथ ही है ना ये आसिम मुनीर जो है, जो ज़िया उल हक 2.0 बनना चाहता है, बीवी ने पीछे से डंडा दिया हुआ है, बीवी को खुश करने के लिए पूरी कौम को रगड़ा है, एहसास कमतरी का मारा शख्स। ये पहले नवाज शरीफ के नीचे लगा हुआ था, लगता है कि उसके अंदर जाहिर बात है बीवी की मर्जी शामिल।
आदिल और मेहदी अपने यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक साथ कई सारे वीडियोस बनाकर पाकिस्तानी आर्मी के सीनियर ऑफिसर्स पर संगीन आरोप लगा चुके हैं और ये आरोप ऐसे हैं कि मतलब क्या कहा जाए।
मैंने और आपने जो कहते हैं ना, मुल्क का आपने ही कहा था, हमने मुल्क का मोतिया आंखों पे जो चढ़ा हुआ था फौज के मुतालिक वो हमने साफ कर दिया और लोगों को जो है ना हमने सिक्स बाई सिक्स की विजन दे दी कि वो देख सकें कि ये फौज ने पाकिस्तान के साथ क्या किया और ख़ास तौर पे इसके जर्नैलों ने और ख़ास तौर पे बिलखुसूस इसके आर्मी चीफ ने क्या किया।
आप जितना मर्जी कह लें all is well, nobody is happy with Asim Munir and his group of cronies, nobody is happy with them. लोग कहते हैं यार ये क्या घटिया किस्म के कोई कंजरों का टोला हमारे ऊपर मुसल्लत हुआ हुआ है इस वक्त।
इतना ही नहीं, आदिल ने पाकिस्तानी आर्मी के अपने सूत्रों के हवाले से यह भी दावा किया था कि पाकिस्तानी आर्मी के कुछ सीनियर ऑफिसर्स फेमस मॉडल्स जो होती हैं और जो एक्ट्रेस हैं उनको फिजिकली एक्सप्लॉइट करते थे और उनका इस्तेमाल हनी ट्रैप के लिए किया जाता था। सोचिए कितनी बड़ी बात आदिल राजा और मेहदी हसन ने पाकिस्तान का सीक्रेट जो है पाकिस्तानी सेना का वो बाहर लेकर आए।
मेस है उनके अंदर आके ठहरती थी और।
वो इस्तेमाल की जाती थी जनरल फैज़ हमीद की तरफ और जनरल बाजवा की तरफ। ज़राए का ये दावा है कि ये लोग भी इस्तेमाल करते थे और उनके अलावा बाकी लोगों को बुलाया जब जाता था सियासतदानों वगैरह को तो उनकी वीडियोस बनाई जाती थी।
हालांकि इसी मामले पर उनके ऊपर डेफेमेशन का केस भी दर्ज हुआ था और लंदन में उनकी गिरफ्तारी भी हुई थी। इसके बाद उन्होंने अपना दावा वापस ले लिया था, भाई क्या करते। पर पाकिस्तानी आर्मी को ये लोग दोनों जो हैं वो लंबे वक्त से इनकी आंखों में खटक रहे थे। उनकी प्रॉपर्टीज को कुर्क किया गया है, साथ ही इनके परिवार को भी टॉर्चर किया जाता रहा है। आदिल राजा के दावे को माने तो उनकी मां को भी एक बार एजेंसी उठाकर ले गई थी, बिना बताए ले गई थी, यानी कि किडनैप कर लिया था उन पर दबाव बनाने के लिए।
आज सुबह फजर के वक्त रावलपिंडी शहर में मेरी वालदा को, आरा फारूक मेरी वालदा हैं, उनको अगवा कर लिया गया है। एयरपोर्ट जा रही थी वो, मेरे चचा कर्नल इफ्तिखार आज़म और उनका बेटा गाड़ी में उनको छोड़ने जा रहे थे। दो पहले इतला आई थी, दो गाड़ियां थीं और अब कोई इतला आ रही है कि तीन गाड़ियां थीं। नमाजियों ने बताया है कि तीन अलग अलग गाड़ियों में बिठा के लेके गए हैं। अनमार्क्ड गाड़ियां थीं, we go डाले थे जो वहाँ पे आए हैं, सारी रात वहाँ पे खड़े रहे हैं और सुबह उनको लेके चले गए हैं वहाँ से। ये वाक़या जो है ये शेरज़मान कॉलोनी रावलपिंडी के अंदर पेश आया है और वहाँ से वो एयरपोर्ट जा रही थी और वो छुपी हुई थी, अपने घर के ऊपर नहीं रह रही थी क्योंकि उनके ऊपर शदीद तरीन हमला किया गया 16 मई को। मैं आपको तस्वीरें दिखा देता।
कोर्ट मार्शल के ऑर्डर के बाद इन दोनों को पाकिस्तान लाने की कोशिशें भी शुरू हो गई हैं, लेकिन पाकिस्तानी आर्मी की लीडरशिप और कुछ पॉलिटिकल पार्टीज भी मिली भगत का, ये दोनों मतलब इनके भी जो मिली भगत थी, इन दोनों ने उसका भंडाफोड़ किया और इनके खिलाफ जो कार्रवाई हुई उससे वो डरे नहीं हैं। कई बार इनके यूट्यूब चैनल ब्लॉक भी किए गए, लेकिन तब भी ये दोनों बेखौफ होकर सोशल मीडिया पर पाकिस्तानी आर्मी के जर्नैलों पर सवाल उठा रहे हैं और ये आगे भी उठाते रहेंगे। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा, और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल Defence Detective को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि ऐसी आपको रोज खबरें मिलने वाली हैं जो जियोपॉलिटिक्स से जुड़ी होंगी, जो वेपन से जुड़ी होंगी, हथियारों से जुड़ी होंगी। तो ऐसी खबरें अगर आप पसंद करते हैं तो भाई जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन भी दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि इससे होगा ये कि जैसे ही यहां पर कोई वीडियो मैं अपलोड करूंगा उसकी जानकारी फौरन आपके पास पहुंच जाएगी आपके मोबाइल फोन पर। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।